जिला सिरमौर के रोनहाट क्षेत्र में बीते दिन हुई भारी बारिश के कारण वरिष्ठ स्कूल कोटी बोंच व पंचायत भवन के लिए बनी सड़क में डंगा गिरने से वहां पर बने मकान को खतरा पैदा हो गया है। स्थानीय निवासी गुमट मकान मालिक हुक्मी राम शर्मा ने बताया कि डंगा गिरने से मकान के अंदर मलबा व पत्थर आने से क्षति पहुंची है। इतना ही नहीं, बारिश होने से यहां पर मलबा मकान के अंदर घुस रहा है। यहां पर स्कूली बच्चों का नियमित आवागमन हो रहा है। डंगा गिरने से स्कूली बच्चों को क्रॉस करना मुश्किल हो रहा है, जिससे मकान मालिक ने पंचायत तथा तहसील व लोक निर्माण विभाग से डंगे के निर्माण को लेकर गुहार लगाई है। वरिष्ठ स्कूल कोटी बोंच के प्रधानाचार्य कृष्ण पराशर ने बताया कि वहां पर डंगे का निर्माण अवश्य होना चाहिए, क्योंकि स्कूल भवन निर्माण का कार्य प्रभावित हो रहा है व स्कूली बच्चों को भी आने जाने में भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। उधर इस संबंध में पंचायत के प्रधान रमेश कुमार ने डंगे के गिरने की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि बजट उपलब्ध होने पर वहां डंगे का निर्माण अवश्य कर दिया जाएगा। उधर इस संबंध में नायब तहसीलदार रोनहाट प्रेमचंद ने बताया कि मौके पर पटवारी को भेज दिया जाएगा व रिपोर्ट उच्च अधिकारी को प्रेषित की जाएगी। हिमाचल प्लस उसलिए रोनहाट से टीका राम शर्मा की रिपोर्ट।